साउथ कश्मीर के अनंतनाक जिले में काजीगुन के शामपोरा इलाके में मंगलवार रात एक ट्रक के हाई वोल्टेज बिजली के तार के संपर्क में आने से एक अग्या ट्रक चालक की जलकर मोथ हो गई एक पुलिस अधिकारी ने बताया काजिगुन के श्रामपुरा इलाके में पहुंचने पर एक ट्रक PB29X4153 बिज्री के ट्रांसफार्मर के पास एक हाई वोल्टेज तार के संपर्क में आया, ट्रक में आग लगने से पहले चालक को करंट लग गया, बाद में इतला मिलने पर Fire and Emergency Service के जवान मौके पर पहुंचे और आग पर काबु बाया गया, हाला कि वहान जलकर खाक हो गया और चालक की जलकर मोथ हो गई, पुलिस अधिकारी ने कहा कि हमने अभी तक ट्रक चालक की पहचान नहीं की है, एक बार जब हम उसकी पहचान कर लेंगे तो हम उसके यहाँ पर आगा, हमने देखा तो गारी लाइट के सथ लगए थी यहाँ पर गारी लाइट गई तो गारी जलकिया देखा तो गारी ने बार चुका है, अभी कोई पूरी ने की नहीं है, तो अभी पता चलेगा एगा कौन है यहाँड है। प्रताब वर्ट स्कूल, डिफेंस रोड पठान कोड़ 705-109-1811